क्वेश्चन है mod of x minus one upon mod of x minus two greater than and equal to zero. ये वैल्यू क्या है, जीरो से बड़ी है। हमें इसको सॉल्व करना है इस inequalities को या फिर इस इनइक्वेशन को। तो हम जानते हैं कोई अगर मॉड ऑफ एक्स है, ये हमारा दो पार्ट में टूटता है, एक प्लस एक्स दूसरा माइनस एक्स में टूटता है, ठीक है। ये क्या होता है, जब ये greater than and equal to zero हो तो ये क्या होता है, जब लेस देन जीरो होगा, ठीक है, तब के लिए ये टूटता है। ठीक उसी तरह हम इसको दो पार्ट में तोड़ेंगे, ठीक है। पहला पार्ट हमारा क्या होगा, प्लस वाला, x minus one upon x minus two, ठीक है। और दूसरा पार्ट क्या होगा हमारा, minus x minus one upon minus x minus two, ठीक है। तो इसको प्लस एक्स में तोड़ा है, इसको माइनस एक्स में तोड़ा है, ठीक इस तरह से प्लस एक्स माइनस एक्स। अब क्या ये greater than and equal to zero, ये भी greater than and equal to zero है, ठीक है। यहाँ से देखने में इसको एक बार सॉल्व कर लेते हैं फिर से नीचे, ये एज इट इज रहेगा, x minus one upon x minus two greater than equal to zero, और ये होगा हमारा माइनस माइनस कॉमन लेके काट देंगे, क्या हो जाएगा, x plus one upon x plus two, ठीक है। ये क्या होगा, greater than equal to zero होगा, ठीक है। यहाँ तक तो क्लियर होगा। अब हमें इसे सॉल्व करना है, ये इसका पार्ट है। यहाँ से देखने में हमें एक चीज़ क्लियर हो रहा है कि अगर x इक्वल टू टू रख दे और x equal to minus two रख दे तो ये क्या हो जाएगा, अनडिफाइंड हो जाएगा। तो इसलिए यहाँ पे कंडीशन में दिया गया है x plus x not equal to plus minus two और एक्स हमारा रियल नंबर में बिलोंग करेगा। या फिर इसको ऐसे लिख सकते हैं, x belongs to R minus plus minus two, ठीक है, ऐसे लिख सकते हैं इसको। ये हो गया। तो यहाँ से देखने में क्या मिला है हमारा x not equal to plus two और यहाँ पे x not equal to minus two, ये एक कंडीशन में यहाँ पे ये मिल गया है और जो क्वेश्चन में ये दिया हुआ है, ठीक है। अब इसके बाद जो हमें करना है, क्या इसको कुछ सॉल्व करना है, ठीक है। इसको कैसे सॉल्व करेंगे इस चीज़ को हम यहाँ पे समझने का प्रयास करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले इसको हम कुछ अलग-अलग पार्ट में सेपरेट कर लेते हैं, ठीक है। इसको कैसे सेपरेट करेंगे, इस चीज़ को हम कैसे लिख सकते हैं, इस चीज़ को फिर further x minus two plus one लिख सकते हैं ऊपर वाले को, नीचे वाले को एक्स माइनस टू ही रहने देते हैं, greater than equal to zero. ठीक उसी तरह इसको हम x plus two upon x plus two, ये क्या हो जाएगा माइनस वन, ठीक है, greater than equal to zero. यहाँ तो, तो क्लियर है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब इसको सॉल्व करेंगे क्या होगा, हम इसको सेपरेट कर लेंगे, one plus one upon x minus two greater than equal to zero, दूसरा क्या है ये ये हमारा हो जाएगा one minus one upon x plus two greater than and equal to zero, ठीक है। यहाँ तक तो क्लियर होना चाहिए, कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। कैसे चल रहा है, ये इसका पार्ट चल रहा है, ये इसका पार्ट है, ठीक है, ये ऊपर से आया हुआ है इसके लिए। अब इसको सॉल्व करेंगे तो देखा जाए यहाँ से तो एक चीज़ देखा जाए तो ये जो पूरी वैल्यू है ये क्या हो गई, पॉजिटिव होगी, क्योंकि जीरो के बराबर या फिर जीरो से बड़ा, या तो ये जीरो हो जाए या फिर ये जीरो से बड़ा हो जाए, ठीक है। तो देखा जाए ये पॉजिटिव है तो हमको इसको पॉजिटिव में रखना है। तो देखा जाए इसका न्यूमरेटर जो है पॉजिटिव है, लेकिन डिनोमिनेटर को हमें पॉजिटिव बनाना है। तो जो ये इसका डिनोमिनेटर है, denominator x minus two greater than zero होगा, नॉट इक्वल टू लिखेंगे, इक्वल टू का साइन नहीं लगाएंगे। क्यों? क्योंकि इक्वल टू रखने पर ये क्या हो, जीरो होगा, मतलब क्या ये डिनोमिनेटर जीरो हो जाएगा, तो जो कि अनडिफाइंड हो जाएगा। इसलिए हम यहाँ पे ग्रेटर देन का साइन रखेंगे, जो मतलब जीरो से बड़ा होगा। ऊपर का पॉजिटिव है, नीचे भी जीरो से जीरो से बड़ा रखेंगे तो पॉजिटिव होगा। तो numerator positive, denominator positive, overall positive ये, ओवरऑल पॉजिटिव ये, तो टोटल पॉजिटिव वैल्यू होगी हमारी। तो उस हिसाब से देखा तो जो एक्स होगा दो से बड़ा होगा, सॉरी दो से बड़ा होगा, ये दो है, ठीक है। इस उसी तरह से सॉल्व करेंगे। ये क्या है, पॉजिटिव है, ऊपर का न्यूमरेटर निगेटिव है, ठीक है, तो इसको भी निगेटिव होना चाहिए डिनोमिनेटर को। ये पॉजिटिव है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। ये माइनस साइन के साथ लगा हुआ वन, तो मतलब क्या वन हमारा निगेटिव है, तो डिनोमिनेटर को भी निगेटिव होना चाहिए। तो मतलब क्या हुआ, उस हिसाब से देखा जाए तो x plus two less than zero होना चाहिए, मतलब x less than minus two, ठीक है। तो एक कंडीशन हमें ये भी मिला है यहाँ पे, ब्रैकेट बनाते चलिए। अब इसके बाद इसको हम सॉल्व करेंगे, ठीक है, इसको भी सॉल्व करेंगे, इसको भी सॉल्व करेंगे। इसको इस साइड ले जाते हैं, one upon x minus two greater than equal to minus one, इसको उस साइड ले जाते हैं, one upon x plus two greater than and equal to minus one, ठीक है। ये क्या माइनस साइन के साथ है, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, one greater than equal to minus times x minus two हो जाएगा, या फिर इसको सिंपली इसको और अच्छे सॉल्व करना चाहे तो माइनस से मल्टीप्लाई कर देंगे पहले, क्या हो जाएगा, तो इधर निगेटिव हो जाएगा, इधर पॉजिटिव हो जाएगा, तो minus one upon x minus two, ठीक है, less than equal to one हो जाएगा।
इधर भी मल्टीप्लाई कर देंगे, दोनों तरफ माइनस है तो क्या हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, इसको भूल जाइएगा। तो ये भी हमारा सॉल्व करने पर क्या आ गया, one upon x plus two less than equal to one. Cross multiply करके सॉल्व करेंगे, माइनस वन, ठीक है, less and equal to x minus two, solve करेंगे इसको इधर लेके जाएंगे प्लस हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा वन माइनस वन, इधर जाएगा प्लस टू, तो one greater than one less than equal to x, ठीक है। एक कंडीशन हमें यहाँ पे ये मिल गया है। इसको सॉल्व करेंगे, इधर जाएगा क्या हो जाएगा, one less than equal to x plus two हो गया, टू को हम इस साइड लेकर आएंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा, minus one less than equal to x. तो इसको कैसे लिख सकते हैं, x greater than equal to one, ठीक है। इसको कैसे लिख सकते हैं, इसको लिखेंगे x greater than equal to minus one, ठीक है। यहाँ तक तो क्लियर हो गया। अब बेटा इस चीज़ को नंबर लाइन में हमें ड्रॉ करना है, ठीक है। तो।